हलो दोस्तों आज के इस वीडियो में जो system की unwanted apps या bloatware रहते हैं उनको uninstall करना मैं आपको बदाऊंगा आपके पास कोई सभी android smartphone हो आप ये चीज़ apply कर सकते हो और system की किसी भी app को uninstall कर सकते हो बिलकुल असानी से चाहे वो clock app हो या जो message app है system की जो कभी phone से बाहर निकलने की सकते हो तो बही काफी interesting के वीडियो होने वाला है इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe जरूर कीजिए और bell icon को press कीजिए ताकि future में ऐसी वीडियो की notification आपको मिलती रही बिना time waste के इस interesting वीडियो को शुरू करते हैं तो guys इसके लिए दो smartphone की हमें बिलकुल जरूर पढ़ने वाली है सबसे पहला हमारे पास ये वो smartphone है जिस smartphone में से मैंने application को delete करना है यहाँ पर आप दिख सकते कितनी सारे system application है जैसे कि clock, weather, play store, setting या जो remote control बगयरा वाले system setting बगयरा है उन सभी को में install करके आपको दिखाऊंगा as a demo इसके बाद हमारे पास दूसरा smartphone ये है ज जिस से हम commands बिल्कुल भेजने वाले हैं ओके तो यहाँ पर आपको दो application सबसे पहले download करने पड़ेंगी सबसे पहले जिस smartphone से आप command भेजोगे यानि कि ये वो वाला smartphone है और दूसरा smartphone हमारा ये वो वाला है जिस में से हमने application को install करना है तो जिस smartphone से command भेजने है यहाँ पर application है बिल्कुल आप देख सकते हैं तो ये वाला जो दूसरी number वाला application है आपको इसमें सिर्फ ये ही download करना है ADB OTG और ये दूसरा application है app inspector ये आपको इस smartphone में install करना होगा जिस smartphone में से आपने जो applications है उनको remove बिल्कुल करना है ओके अब इस smartphone में भी मैंने इस application को यहाँ पर install कर लिए है तो app inspector इसमें रहेगी और ADB इसमें रहेगी अब इसके बाद आपको दोनों smartphone की developer option में जाकर जो USB debugging वाला option है वो enable कर देना है तो जैसे यहाँ पर डूसरा पर जाते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो USB debugging है इसको आप enable कर देजिए ओके अगर आपको पता नहीं डू software version है यहाँ पर जो build number है इस पर अगर आप tap करते रहोगे तो यहाँ पर आपको बता देगा कि इतने steps में आप developer बन जाओगे ओके तो यहाँ पर developer option आपको मिल जाएगा जिस भी brand का आपके पास smartphone है उसके coding यह चीज पोसिबल हो जाएगी ओके अब इसके बाद जो है आपको यह करना है कि OTG के साथ अपने इस वाले smartphone को connect करना होगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने OTG बिल्कुल लगा के रखी हुई है और OTG के साथ आपको एक USB भी चाहिए तो इस smartphone के साथ मैंने OTG लगा दी और जो हमारा दूसरे वाला यह input जाएगा वो जाएगा उस smartphone में जिस smartphone में से मैंने जो applications हैं उनको uninstall करना है ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह से जो है information आपके सामने आगी है जैसे ही आप app को install करने के बाद यह चीज़ें complete कर देते हो automatically आपके सामने यह वाला scenario आने वाला है ठीक है अब यह सब चीज़ें जो हमारी य लेजनी है और वो वाला smartphone है जहां पर हमने application को install करना है तो कोई से भी आप android smartphone ले सकते हो और यहां पर आपको application रखनी है ADB plus OTG और यहां पर application रखनी है app inspector क्योंकि हमने app का जो format name है वो check करना है ADB OTG application को आपको open करना है जैसे आप open करते हो तो दूसरे smartphone में भी USB debugging के लिए option आ भी नहीं होगी PM में इसके बाद उसके बाद diosa app के बार यहां यहां पर onion प्याल नहीं देना है यहां पर एक स्पिस मैंने दिया और उस पेस के बाद लगना है इस डख्श बेक्ले के नहीं है जो डैस आपने यहां पर स्पेस देने के जरूरत नहीं जो डैस ए उसके साथ लिखे के उसके साथ एक और स्पेस दीजिए उस स्पेस के बाद दो डैश लगाना है कठे ठीक है इस तरह से जो डो डैस आपने आप लगाए इसी के साथ ही आपको लिखना है यूजर ओके अब यहां पर एक स्पेस और दीजिए यहां पर एक डैश और लगाई है और इसी ड एक्टर है वो package name find करने के लिए जैसे कि Flipkart मान लीजे मैंने इस application को निस्टोल करना हो बाद में आपको मैं जो system application है उनको भी निस्टोल करके दिखाऊंगा अब तब Flipkart तो यहाँ पर जो package name है यह आपको as it is zero space के आगे paste कर देना है जैसे कि com.flipkart.android okay अब मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से यह जैस पोसिबल होती है जीरो के आगे space देना है और as it is जो package name है वो लिख देना है अब यहाँ पर यह है flipkart यहाँ पर जैसे में run करता हूं तो बिल्कुल flipkart guide हो गया तो यह trick success हुई अब एक system app मैं आपको uninstall करके बताता हूं जैसे कि message app है okay message app को नहीं करूंगा मतलब message app किसी भी काम की मेरी आ सकती है जैसे कि feedback वाला application है इसको मैं uninstall यहाँ से नहीं कर सकता लेकिन app inspector में मैं यहाँ पर जाऊंगा और यहाँ पर आप देख सकते हूं यह है feedback application okay system का ही है इस पर click करूं तो यहाँ पर यह है इसका package name अब यहाँ पर एक बार फिर से मैं जो package का command app वह यहाँ पर डाल देता हूं यहाँ पर रहेगा com.letv.android.bug reporter ओके बग रिपोर्टर हाँ यह मैंने ठीक ठाक ही लिख दिया मतलब ओक इसके बाद मैं बैक आ जाता हूं यह यह हमारा feedback application ओके यहाँ पर मैं जैसे run किया तो बिल्कुल feedback application भी यहाँ से guide हो गया है अब कुछ और application यहाँ कौन सा application यहाँ पर delete करूं तो जो compass वाला application है अब वो मैं आपको यहाँ पर delete करके दिखाता हूं पिर से वही जो command है वो डालेंगे यहाँ पर dot android.compass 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 ओके यहाँ पर compass कहां गई वही compass यह है compass यहाँ पर मैंने run किया और compass भी गायब तो पूरी तरह से किसी भी system app को आप इस तरह से install कर सकते हैं तो दोस्तों बस complete हो गया है यह सारा process और मुझे उम्मीद है कि इस video को complete आपने देख लिया होगा और किसी भी system app को आप असानी से निकाल सकते हैं सच कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है फ्राइल वीडियो में इतना है मैं आप से मिलता हूं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ कर मैं आप से मिलता है यहाएँ नेक्सट बाते हैं उत्व बाते हैं।